नमस्कार, मैं डॉक्टर जितेंद्र कुमार आपका JK Biology Class में स्वागत करता हूं। और आज के हम इस वीडियो में monoclonal antibody और polyclonal antibody के डिफरेंस को समझेंगे, साथ साथ इसके एप्लीकेशन कहाँ पर यूज करते हैं, इसका इस्तेमाल हम लोग उसको भी देखेंगे। साथ साथ एक जो सवाल पूछा गया है CSIR NET LIFESCIENCE में 2020 में, उस सवाल को भी हम लोग देखेंगे। तो आइए वीडियो को भी देखते हैं और दोनों को monoclonal और polyclonal antibody के डिफरेंस को समझते हैं और उसके एप्लीकेशन पार्ट को भी हम लोग समझते हैं। तो monoclonal नाम से ही पता चलता है, सिंगल क्लोन से बना हुआ एंटीबॉडी। और इस तरह के एंटीबॉडी क्या होते हैं, इसमें क्या होता है, सिंगल एंटीबॉडी स्पीसीज होते हैं, एक ही तरह के एंटीबॉडी होते हैं। और वो किसको बाइंड करते हैं, सिंगल स्पेसिफिक साइट को, एपिटोप को बाइंड करते हैं। और ए मिक्सचर ऑफ होमोजीनियस, एक ही तरह का एंटीबॉडी होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो है प्रोटीन है और प्रोटीन के डिफरेंट एपिटोप्स है। तो आप देख सकते हैं इसको monoclonal antibody है, तो खास एक एपिटोप के अगेंस्ट ही एंटीबॉडी पहचान के बाइंड कर रहा है। और इसको भी आप देख सकते हैं monoclonal antibody है, तो ये एपिटोप को बाइंड कर रहा है, एक दूसरे को बाइंड कर रहा है। तो इस तरह के एंटीबॉडी का हम लोग इस्तेमाल काफी फ्रिक्वेंटली वेस्टर्न ब्लॉट में करते हैं, जहां पर हम कोई डिजायर प्रोटीन को डिटेक्ट करते हैं कि प्रोटीन मौजूद है या नहीं, या टिश्यू के टाइपिंग में हम करते हैं कि वो हमारा डिजायर एंटीजन प्रेजेंट है या नहीं। साथ साथ हम लोग ELISA में भी है monoclonal antibody का इस्तेमाल करते हैं। तो ये काफी फ्रिक्वेंटली जो इस्तेमाल करते हैं monoclonal antibody का, western blot, diagnostic tissue typing और ELISA, ये काफी स्पेसिफिक भी होते हैं। अब बात आती है polyclonal antibody का। क्या कहता है polyclonal antibody? A mix population of antibody, बहुत सारे डिफरेंट एंटीबॉडी के मिलके बने होते हैं जो डिफरेंट एपिटोप को पहचानते हैं। आप देख सकते हैं इसमें, आप देख सकते हैं polyclonal antibody है, तीन एपिटोप है, और आप देख सकते हैं ये एंटीबॉडी जो है एक खास स्पेसिफिक एपिटोप को पहचान रहा है, जबकि ये दूसरा, ये दूसरे एपिटोप को पहचान रहा है। तो ये एक टाइप का एंटीबॉडी ये हो गया और ये एक आपका हो गया दूसरे टाइप का एंटीबॉडी हो गया। तो इस तरीके से more than one type of antibody का अगर मिक्सचर है तो इसको हम लोग बोलते हैं polyclonal. ये मिक्सचर ऑफ एंटीबॉडी होता है। साथ साथ यह हेट्रोजीनियस एंटीबॉडी होता है, क्योंकि डिफरेंट एंटीबॉडी डिफरेंट एपिटोप को पहचानते हैं और वो बाइंड कर सकते हैं। अब आगे बारी है, ये क्या करते हैं एंटीबॉडी रिकॉग्नाइज और bind many different epitopes of a single antigen. Single antigen के डिफरेंट एपिटोप्स को बाइंड करते हैं। इसका इस्तेमाल हम लोग कहाँ करते हैं, इसका इस्तेमाल हम लोग ELISA में भी करते हैं। साथ साथ बैक्टीरियल एग्लूटेशन स्टडी करना है तो उसमें भी हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। ध्यान रखना है, एग्लूटेशन स्टडी करने के लिए आपकी polyclonal antibody होना जरूरी है, नहीं तो एक दूसरे से बाइंड नहीं कर पाएंगे और बैक्टीरिया एग्लूटेट नहीं कर पाएगा। monoclonal antibody में संभव नहीं है। तो आइए हम लोग जो देखते हैं एक सवाल जो है 2020 जून में पूछा गया है CSIR में, उसके बारे में हम लोग देखते हैं। उसके बारे में मैं पढ़ने के पहले एक बात बनाना चाहता हूं। अगर आप CSIR NET LIFESCIENCE की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे यहाँ ऑनलाइन ऑफलाइन बैचेज ज्वाइन कर सकते हैं और कोई भी विशेष जानकारी के लिए six two zero two six nine two four three six पर क्या कर सकते हैं, कंसल्ट कर सकते हैं। तो आइए हम लोग अब सवाल को देखते हैं। यहाँ पर क्या दिया गया, कॉलम एक्स दिया गया है, कॉलम वाई दिया गया है और बताया है जा रहा है कि आप करेक्ट मैचिंग कीजिए आपस में, तो आप बताइए। तो सबसे पहला चीज है कि हम लोग देखते हैं बैक्टीरियल एग्लूटेशन। हम जानते हैं एग्लूटेशन के लिए आपको हमेशा चाहिए तो कैसा चाहिए, polyclonal, सॉरी polyclonal antibody चाहिए, तो एक के साथ हमेशा दो ही होना चाहिए। अगर इतना भी आप समझते हैं तो आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन, क्योंकि ए का सेकंड ऑप्शन एक ही है, है ना। monoclonal antibody में कभी नहीं हो सकता, आइदर यहाँ दिया हुआ, आइदर monoclonal और polyclonal बटी, तो monoclonal antibody के साथ एग्लूटेशन नहीं हो सकता। वेस्टर्न ब्लॉट के साथ आप देख सकते हैं monoclonal antibody काम करता है, काफी स्पेसिफिक होता है। ELISA के लिए आप दोनों का इस्तेमाल कर सकते हैं, monoclonal या polyclonal antibody का। इसमें सिग्नल ज्यादा, सिग्नल टू नॉइज रेशियो ज्यादा होता है और वेस्टर्न ब्लॉट में क्या होता है, सिग्नल टू नॉइज रेशियो काफी कम होता है, सिग्नल कम होता है। ये भी सवाल काफी फ्रिक्वेंटली परीक्षा में पूछे जाते हैं। डायग्नोसिस टिश्यू टाइपिंग में आपको monoclonal, तो इस तरीके से आपका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन सही होगा। अगर आप JK Biology Class को लाइक करते हैं, पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना कमेंट कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। Thanks for watching the video.